Welcome to target Sarkari Naukri. मैं हूं इरशाद अली, ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर और सुपर टेट एग्जाम्स के लिए मैथमेटिक्स का ये हमारा लेक्चर नंबर फर्स्ट है, जिसमें हम शुरुआत में डिस्कस करेंगे परसेंटेज को। जी हाँ, प्रतिशत चैप्टर को शुरू कर रहे हैं और ये चैप्टर आपकी तीन से चार टॉपिक का बैकग्राउंड बनेगा। इसी की हेल्प से सारे टॉपिक्स होंगे आने वाले, जैसे हमारे profit and loss, simple and compound interest, data interpretation और वेन डायग्राम के क्वेश्चंस भी आते हैं इसमें। तो ये पाँच से छः टॉपिक होते हैं, तो इसका मतलब पाँच से लेकर सात क्वेश्चन की रेंज होती है प्रतिशत की और इसके एप्लीकेशंस को मिलाकर इन सभी टॉपिक्स की। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको अच्छे से समझ के चलेंगे ताकि आपको आने वाले ये जो टॉपिक हैं ये बहुत ईजीली समझ आ जाएँ। तो परसेंटेज भी आपको बहुत आसानी से समझ आएगा, बस ध्यान से देखते चलिए और समझते चलिए मेरे साथ। चैनल पर नए हो, block education officer super TET की तैयारी करना चाहते हो और चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। शुरुआत करते हैं। तो हम अपने टॉपिक्स को पढ़ने का जो हमारा स्टाइल होता है वो उसके शब्द से ही होता है, जो उसका चैप्टर का नाम होगा या विषय का नाम होगा। तो प्रतिशत यहाँ आपको लिखा दिख रहा है, देखो याद कुछ नहीं करना है, रटना मना है हमारी क्लासेस में यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर हम शब्द से ही ब्रेक करेंगे सारी चीज़ें और यहीं आपको सीख जाएंगे। प्रतिशत मैथमेटिक्स बहुत आसान हो जाएगा आपके लिए, बस इसको ध्यान से देखिएगा लास्ट तक बिल्कुल। प्रतिशत को हमने दो शब्द में ब्रेक करेंगे, इसको प्रति अलग कर लेंगे, इसका शत अलग कर लेंगे। प्रति को आप इंग्लिश में बोलेंगे पर और शत को बोलेंगे सेंट, और पर को हम कहते हैं एक, सेंट को बोलते हैं सौ, हंड्रेड। तो इसका मतलब प्रतिशत का मतलब क्या हुआ, पर हंड्रेड। पर हंड्रेड मतलब प्रति सौ। इसका मतलब होता है प्रति सौ का मतलब हर सौ में से एक, ये होता है परसेंटेज का मतलब हर सौ में से एक। तो अब आप ये समझ पाए प्रतिशत का मतलब, प्रतिशत को आप इस सिंबल से डिनोट करते हैं, याद रखिएगा परसेंटेज का साइन है ये, और इसी को हम रिप्रेजेंट करेंगे एक बटे सौ से, यानी इसी का मतलब होता है पर हंड्रेड, इसी को बोलते हैं, या वन बाई हंड्रेड, ठीक है, ये आप समझ गए। तो जहाँ भी हमें ज़रूरत पड़ेगी परसेंटेज को हटाने की, तो परसेंटेज की जगह हम क्या रख सकते हैं, वन डिवाइड बाई हंड्रेड या वन बाई हंड्रेड, या कहीं वन बाई हंड्रेड लिखा होगा तो उसको हम रिप्लेस कर देंगे परसेंटेज के सिंबल से। बस इतना है। अब चैप्टर शुरू करते हैं, अब क्वेश्चंस की शुरुआत करते हैं। देखिए पहला सवाल आपको यहाँ देखिए नज़र आ रहा होगा, ये भिन्न से आपको प्रतिशत में बदलना है, फ्रैक्शन को, फ्रैक्शन को आपको परसेंटेज में कन्वर्ट करना है। तो पहले कैसे करेंगे, आपको एक कोई फ्रैक्शन दी होगी एक बटे दो, तीन बटे दो, चार बटे दो, पाँच बटे दो, दस बटे दस, बीस, कुछ भी फ्रैक्शन आपको दी होगी, भिन्न एक अगर आपको दी होगी, उस भिन्न को बोलेगा इसका प्रतिशत में मान कितना होगा, या इसको प्रतिशत वैल्यू इसकी प्रतिशत में बदलिए। तो एक बेसिक सा फंडा समझते हैं पहले, फिर इनके शॉर्टकट्स पे आएंगे, डायरेक्ट बताएंगे। पहले बेसिक समझिए। ये एक बटे दो है, अगर इस एक बटे दो में हम यहाँ मल्टीप्लाई कर दें हंड्रेड के ऊपर और हंड्रेड से ही नीचे मल्टीप्लाई कर दें, ऐसा होता है जब सेम नंबर से हम मल्टीप्लाई और डिवाइड भी करते हैं तो उसकी वैल्यू होती है वन, कट पीट कर ये वन ही रहता है क्योंकि एक जैसे हैं कट जाएंगे। तो इसका मतलब हम यहाँ एक बटे दो में एक से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, एक का मतलब ये कट के वन ही है, तो इस पर एक पर कोई फ़र्क, इस वन बटे हाँ एक बटे दो पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो हमने ये ऐसा लिख दिया। यहाँ पर हम क्या करेंगे, इस वाले सौ को अब इसके साथ ले लेंगे, सौ बटे दो हो गया इधर और यहाँ वन बटे हंड्रेड ही रहा। तो ये कितना हुआ, इसको हमने काटा फिफ्टी टाइम्स जाएगा और ये यहाँ फिफ्टी बचा और यहाँ क्या है वन बाई हंड्रेड। अभी बोला था वन बाई हंड्रेड की जगह हमें ज़रूरत पड़ी तो परसेंटेज के सिंबल से रिप्लेस कर देंगे। तो कितना आया वन वन बाई टू को परसेंटेज बदल के कितना आया पचास परसेंट, यानी आधा। किसी संख्या को अगर दो से डिवाइड करते हैं तो उसका मतलब हम उसका आधा कर रहे हैं। तो एक बटे दो का प्रतिशत वैल्यू कितना आया फिफ्टी परसेंट। तो वही किया है हमने, एक बटे दो में सौ से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई की, ये वाले सौ को इसके साथ ले लिया हमने और ये वाला यहाँ बच गया, ठीक। तो ये आ गया आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए एक बटे पाँच है, एक बटे पाँच को आपको प्रतिशत में कन्वर्ट करना है। अब हम ऐसे नहीं करेंगे जैसे पहले क्वेश्चन में, वो सिर्फ समझाने के लिए आपको बता दिया था क्योंकि उससे स्टेप लंबा हो रहा था। अब आप क्या करेंगे, जो भी भिन्न आपको दी होगी उसको डायरेक्टली हंड्रेड से मल्टीप्लाई करो सीधे, क्योंकि वो दूसरा वाला जो हंड्रेड था वो अपने आप परसेंटेज में कन्वर्ट रहेगा, उसको नहीं लिखेंगे अब यहाँ बार बार, क्योंकि स्टेप करेक्शन करेंगे अब। तो कितना आया ट्वेंटी, तो डायरेक्टली कितना आया ट्वेंटी परसेंट, सिंपल। तो जिस संख्या को भी आपको प्रतिशत में बदलना है, भिन्न को, भिन्न को आपको अगर प्रतिशत में बदलना है, छः बटे पाँच को बदलना है, सीधे सौ से मल्टीप्लाई करिए आप डायरेक्टली। कितना आया बीस कट गया और ये कितना आया छः दूनी बारह, एक सौ बीस परसेंट, सिंपल। अब इसका रिवर्स करते हैं। अब है प्रतिशत से भिन्न को कैसे कन्वर्ट करते हैं। अगर परसेंटेज वैल्यू दी हो तो उसको फ्रैक्शन में बदलना है, यानी इसका उल्टा करना है। जैसे भी पचास परसेंट हमने लिखा था इसका, तो अब चेक करेंगे कि पचास परसेंट के बराबर कितना होता है, एक बटे दो होता है। जब भिन्न में बदलेंगे तो इतना आना चाहिए। कैसे आएगा ये, उल्टा करते हैं इसका। पचास परसेंट है, हमने बताया था परसेंटेज को सिंबल को हटाने के लिए वन बाई हंड्रेड से ही मल्टीप्लाई करते हैं, तो वही किया है हमने वन बाई हंड्रेड से मल्टीप्लाई। इस एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कैंसिल और इस पाँच ही कम पाँच, पाँच दूनी दस, तो नीचे कितना बचा हाफ, ठीक है। ऐसे करके दिखाया, स्टेप्स मैंने दिखाए हैं आपको करके ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। बाकी बहुत सिंपल है ये, सिर्फ स्टेप थोड़े बढ़ा करके दिखाएं सिर्फ आपको समझाने के लिए, वरना ये सिर्फ एक लाइन के ही हैं। एक बटे छः को आपको प्रतिशत में बदलना है, कोई भिन्न दी हुई है, ठीक है। तो हमने बताया था एक बटे छः को प्रतिशत में बदलना है, इसका मतलब आपको एक बटे छः को किससे मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, सौ से, यानी एक बटे छः को आपको हंड्रेड बाई हंड्रेड से मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी। ये वाला सौ इसके साथ ले लीजिए और ये वाला वन बाई हंड्रेड, ये परसेंटेज में कन्वर्ट हो जाएगा। इस पर हमें वर्क करना है, ये रहा। तो आप क्या करेंगे, इसको डिवाइड करेंगे हंड्रेड को छः से, या इसको भी और सिंप्लीफाई भी कर सकते हैं हम। कैसे, दो से आप काट लीजिए इसको, पचास बार जाएगा और तीन बार जाएगा। इसको डिवाइड कर लीजिए आप। यहाँ जब आप डिवाइड करेंगे इसको तो देखिए पचास को आप तीन से डिवाइड करेंगे तो तीन कम तीन जाएगा, यहाँ दो बचेगा और यहाँ ज़ीरो, तो तीन छः अठारह हो गए और अठारह के बाद में ये दो रिमाइंडर बचेगा, ठीक है। अब जब इस तरह से रिमाइंडर बचता है यहाँ पर कुछ ना कुछ, अगर ज़ीरो नहीं आ रहा है तो हम क्या करते हैं डायरेक्टली, अब इसको कैसे लिखते हैं, ये जो सिक्सटीन है इसको पहले लिखेंगे आप, ठीक है। सिक्सटीन के बाद इसको आप लिखेंगे न्यूमरेटर में, ठीक है, इसको अंश में लिखेंगे और इसको हर में लिखेंगे। जिससे डिवाइड कर रहे हैं वो हमेशा हर में रहेगा जहाँ पर वो पहले से पोजीशन में है, ठीक है। तो इसको आप पढ़ेंगे सोलह सही दो बटे तीन, sixteen whole two by three, ऐसे पढ़ते हैं इसको, sixteen whole two by three या सोलह सोलह सही दो बटे तीन। अब ये परसेंटेज वैल्यू आ गई, यानी एक बटे छः की परसेंटेज, एक बटे छः को हमने बदला, इसका परसेंटेज में कितना आया बदल करके, सोलह सही दो बटे तीन। डायरेक्टली इसको याद रख लीजिए, इस रिजल्ट को बहुत आगे मिलेगा एग्जाम में ये। तो देखिए इसका मतलब क्या है, ये पचास बटे तीन ही है ना अभी भी, सोलह की मल्टीप्लाई, इसका तरीका ये होता है सोलह को आप तीन से मल्टीप्लाई करें, सोलह तीन अड़तालीस, इसको दो को ऐड कर दें तो कितना आया, अड़तालीस में दो को ऐड करेंगे तो पचास हो जाएगा। तो ये हो गया पचास बटे तीन है अभी भी ये, इसको यहाँ करके दिखाया है। देखिए इस तीन की मल्टीप्लाई इसमें कर दी, सोलह तीन अड़तालीस, और ये दो ऐड कर दिया तो ये ऊपर कितना हो गया पचास बटे तीन, अभी भी वही संख्या है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, चालीस प्रतिशत को भिन्न में बदलना है। देखिए ये बेस आपका बन रहा है, इसी लेक्चर से आप क्वेश्चन सॉल्व करने शुरू कर लेंगे। देखिए ये सारे क्वेश्चंस भी पूछे हुए हैं कि बहुत बेसिक बेसिक क्वेश्चन का भी डाल देता है। चालीस प्रतिशत को बदलना है, वन बाई हंड्रेड से डिवाइड कर लीजिए इसको। इस परसेंटेज के निशान की जगह आप वन बाई हंड्रेड रखेंगे। शुरुआत में डेफिनेशन के थ्रू ही देखा था हमने। इसको कैंसिल आउट कर लीजिए, जीरो सिक्स जीरो, दो दूनी चार, दो पंजे दस, ठीक है, सिंपल। अब हम चलते हैं इसके, अब देखिए अब ये कुछ रिजल्ट हैं जो इस तरह से ही हैं, आपको ये याद रखने हैं, आप इनको ट्राई भी कर सकते हैं, सेम ही आएगा। देखिए परसेंटेज के निशान को हमने कहा था क्या, एक बटे सौ को बोलते हैं हम परसेंटेज या प्रतिशत। तो आपने क्या किया, इस हंड्रेड को, हंड्रेड की मल्टीप्लाई आपने इधर कर दी, इसकी मल्टीप्लाई इधर कर दी, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे इसकी, तो ये हंड्रेड की मल्टीप्लाई प्रतिशत से होगा, तो प्रतिशत इंटू हंड्रेड लिखा हुआ है और यहाँ वन की वन से करेंगे तो वन। तो हम कह सकते हैं, अगर हम कहें सौ परसेंट बराबर कितना होता है, सौ परसेंट होता है एक के बराबर। अगर हम बोले दो सौ परसेंट कितना होगा, भाई दो सौ परसेंट होगा दो के बराबर, दो सौ परसेंट दो के बराबर, तीन सौ परसेंट कितना होगा तीन के बराबर, चार सौ परसेंट चार के बराबर, सिंपल आ जाएगा बिल्कुल। तो एक को हम लिखेंगे सौ परसेंट, अगर पूछे एक को प्रतिशत में बदलिए तो एक को प्रतिशत में बदलते हैं कितना आता है सौ परसेंट। हमने बताया है प्रतिशत में बदलने के लिए आप किससे डिवाइड करते हो, हंड्रेड से डिवाइड, हंड्रेड से मल्टीप्लाई, यानी डायरेक्टली आप क्या करिए हंड्रेड से डिवाइड, तो इसी को बोलते हैं हम एक परसेंट। दो को तीन को भी ऐसे ही आएगा, ठीक। अब बात करते हैं हाफ, यानी एक बटे दो परसेंट की। एक बटे दो परसेंट को अभी देखा है हमने, पचास प्रतिशत निकाला है अभी अभी, ठीक। अगला है एक बटे चार, जब किसी संख्या को दो से डिवाइड करते हैं उसको, उसका मतलब उसका आधा कर रहे होते हैं। अगर एक बटे दो है, एक बटे चार हमें निकालना है तो इसका आधा करेंगे तभी तो आएगा। तो इसकी मल्टीप्लाई यहाँ ऊपर हो जाएगी अपने आप जा करके, कितना होगा एक बटे चार। जब इसका आधा कर रहे हो आप, इसका आधा किया है तो आपने इसका भी आधा करना होगा, इसका आधा करेंगे तो पच्चीस परसेंट आ गया, ठीक है। अगला है एक बटे आठ, इसका आधा कर दीजिए, इसका भी आधा करेंगे तो एक बटे आठ हो जाएगा और ये साढ़े बारह परसेंट आ जाएगा। आप वैसे निकाल सकते हैं इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करके भी, तब भी सेम ही वैल्यूज़ आएंगी, जैसे भी एक बटे छः करके दिखाया। तो इनको आप, हम नहीं करेंगे, आप ट्राई करेंगे खुद से या इनको याद रखने की कोशिश कर सकते हैं। जब प्रैक्टिस करेंगे तो ये याद ही हो जाएगा आपको, ठीक है। ये वैल्यूज़ बार बार रिपीट होंगी ना आपके आंखों के सामने। एक बटे बारह को आठ से ही एक बटे तीन कहेंगे। तो आप इसको ट्राई कर सकते हैं ताकि आपको प्रैक्टिस हो जाए, एक बार टॉपिक क्लियर हो जाएगा। एक बटे तीन को तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंट बोलेंगे, एक बटे छः को सोलह सही दो बटे तीन परसेंट अभी देखा है। ये दोनों रिजल्ट लास्ट के याद रखने हैं। एक बटे नौ को ग्यारह सही एक बटे नौ परसेंट, ये याद रखना है आपको, ठीक है। तो एक बटे नौ वाले में याद रखेंगे, एक बटे नौ नीचे रहेगा यहाँ पर और यहाँ ग्यारह आ जाएगा, ठीक। और एक बटे ग्यारह वाले में ग्यारह नीचे रहेगा, यहाँ नौ आ जाएगा, ठीक है। दोनों एक जैसे रिजल्ट है लगभग, कंफ्यूज नहीं होएगा कौन सा किसका, बट ये याद ज़रूर रखने, ट्राई कीजिए इसको, आ जाएगा। नहीं आए तो कमेंट में लिख के बताना मुझे, ठीक है। तो ये अभी यहाँ तक सब कुछ क्लियर है तो बताइएगा ज़रूर, मैथमेटिक्स आपको समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा, या कुछ इंप्रूवमेंट सुधारों की ज़रूरत है आपको समझाने के लिए कहीं स्टेप में। वो पहला सवाल लेते हैं आज का, जो इस तरह के क्वेश्चंस बनने शुरू होते हैं। तो पहले बेसिक मेथड से आपको करवाऊंगा मैं, उसके बाद शॉर्टकट पे आएंगे, ठीक है। लेकिन आपको एग्जाम में शॉर्टकट फॉलो करना बेसिक में बता दे रहा हूँ, क्योंकि आप पढ़ने वाले हैं, लर्नर भी हैं और पढ़ाने वाले भी हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको पहले से पता होनी चाहिए, क्योंकि पहले बेसिक आता है उसके बाद में शॉर्टकट्स बनते हैं। बेसिक शॉर्टकट डायरेक्टली नहीं आते, याद रखिए। उन बेसिक को हम छोटा करते हैं, कंप्रेस करके ही निकलते हैं शॉर्टकट हर सब हर चैप्टर के मैथमेटिक्स में। किसी संख्या का बीस प्रतिशत अस्सी अस्सी बताया गया है तो संख्या ज्ञात कीजिए। If twenty percent of a number is eighty then number will be, तो हम क्या करेंगे इसमें, किसी संख्या का बताया हुआ है, किसी संख्या का बीस प्रतिशत अस्सी है, तो इस लाइन को एज it is लिख लीजिए। संख्या का बीस प्रतिशत है अस्सी, संख्या का बीस प्रतिशत अस्सी है। अब इसको बेसिक मेथड से करेंगे, पहले इसको डिकोड करते हैं क्वेश्चंस की लैंग्वेज को। अब जहाँ पर लिखा संख्या, भाई हमें ये निकालनी है, बोला है नंबर will be, तो संख्या को ऐसे रख लीजिए जहाँ मैथमेटिक्स में का लगा होगा, संख्या का, इसका, उसका, उसका मतलब होता है मल्टीप्लाई, इसको मल्टीप्लाई से रिप्लेस कर दीजिए गुणा के चिन्ह से, और ये बीस परसेंट को एज it is लिख लीजिए, और है, है का मतलब होता है बराबर, ठीक है, क्योंकि संख्या का बीस प्रतिशत है अस्सी, यानी बीस प्रतिशत और ये अस्सी बराबर है होंगे। बस हमने कर लिया कोड इसमें। अब क्या करेंगे, संख्या को कुछ भी मान लीजिए X Y Z A B C D, या संख्या को संख्या ही रखा रहने दीजिए। और इस बीस परसेंट को आप जानते हैं अभी अभी सॉल्व किया है, बीस परसेंट की वैल्यू क्या होती है, एक बटे पाँच होती है ना, डायरेक्टली रख दीजिए, चाहे यहीं सॉल्व कर लीजिए इसको रख करके। कितना आया, एक बटे पाँच यहाँ। अब ये पाँच यहाँ मल्टीप्लाई में है, एक बटे पाँच इधर भेज दो इस साइड, यहाँ जब ये डिवाइड में है इसको इधर भेजोगे तो ये मल्टीप्लाई में पहुँचेगा। ऑपरेशन जब हम करते हैं बराबर के इक्वल के इस साइड या उस साइड, तो जो जो चीज़ अगर ड्यूमिनेट डिनोमिनेटर में है या मल्टीप्लाई में है, डिवाइड, अगर डिवाइड में है तो इधर जाएगी तो मल्टीप्लाई में पहुंचेगी, अगर यहाँ प्लस में है तो यहाँ पहुंचेगी माइनस में आएगी, अगर यहाँ माइनस में है तो इधर जाएगी तो प्लस की होगी, तो साइन उसका अपोजिट हो जाएगा, बस इतना याद रखिएगा। मल्टीप्लाई हो गई इसकी तो चार सौ आ गया, तो संख्या चार सौ थी। अब हमें ऐसा नहीं करना है इसको, ठीक है, ये हो गया बेसिक मेथड, ये आपको आना चाहिए। अब इसको शॉर्टकट में करते हैं। सवाल में बोला गया है किसी संख्या का बीस परसेंट अस्सी के बराबर है, तो बीस परसेंट क्या है, अस्सी है का मतलब अस्सी का बराबर है। तो हमें क्या मानना होगा ऐसे क्वेश्चन में, हम अपनी संख्या को हंड्रेड परसेंट मानेंगे, ठीक है। हमने मान लिया, हमने उस संख्या या एक्स की जगह एक्स नहीं मान रहे हैं, उसको हंड्रेड परसेंट बोल दिया, ठीक। तो सवाल में बोला गया है कि संख्या का बीस परसेंट अस्सी है, तो बीस परसेंट अस्सी है लिख लिया बराबर हमने। हम क्या करेंगे यहाँ, हमने संख्या मानी है अस्सी, बट हमारे पास कितना परसेंट है, बीस परसेंट। तो इसी लाइन में क्वेश्चन हो जाएगा, अगर हमें इसको सौ परसेंट बनाना हो तो कब कब बनेगा ये सौ परसेंट, इसमें कितने से मल्टीप्लाई करोगे आप, इसमें आप पाँच से अगर मल्टीप्लाई कर दो तो ये कितना बन जाएगा, इधर हंड्रेड परसेंट बन जाएगा, इसी की वैल्यू हमें निकालनी थी। बट जब हम इधर से पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो इधर भी तो हमें पाँच से ही मल्टीप्लाई करने पड़ेगा, ताकि इस एक्सप्रेशन पर कोई फ़र्क ना पड़े, ठीक। तो कितना हो गया, पाँच अट्ठे चालीस, चार सौ। तो सौ परसेंट बराबर कितना आया, चार सौ। एक लाइन में आ गया, इतने सारे स्टेप करने की जरूरत नहीं पड़ी। और दूसरा तरीका ये, तीसरा तरीका अब देखिए, बीस परसेंट बराबर अस्सी है, तो हम क्या करेंगे, इस दोनों तरफ बीस से डिवाइड कर दो, इसको वन बना लो, यहाँ से डिवाइड करोगे तो यहाँ वन हो जाएगा और यहाँ बीस चौके अस्सी, तो एक बराबर आ गया यहाँ पर, एक परसेंट बराबर आ गया कितना, चार, ठीक। या ऐसे कर लीजिए, इस यहाँ आप एक से भी एक कहीं पर भी होता है आपको एक से मल्टीप्लाई, कहीं भी आपको शामिल होता है किसी नंबर पर भी एक से मल्टीप्लाई करेंगे तो नंबर वही रहेगा। इस बीस को इधर भेज दीजिए, यहाँ गुणा में है तो भाग में चला जाएगा। जैसे आप चाहें, कान इधर से पकड़ लीजिए, दूसरी तरफ से पकड़ लीजिए, एक ही बात है। तो वन परसेंट बराबर फोर आ गया। भाई हमें सौ परसेंट की वैल्यू निकालनी थी, सौ से मल्टीप्लाई कर दो दोनों साइड में, कितने हो गए, ये इधर सौ परसेंट इधर चार सौ, अभी भी आंसर वही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, किसी संख्या का तीस परसेंट चालीस है तो संख्या ज्ञात कीजिए। वैसा ही क्वेश्चन है, बिल्कुल same. Let the number, number मान लीजिए आप सौ परसेंट मान लीजिए हमने शॉर्टकट से, बेसिक से आप ट्राई कीजिए, बेसिक से कर सकते हैं, बट आपको एग्जाम में ये फॉलो करने जो शॉर्टकट बताएँ। तीस परसेंट इक्वल टू मान लीजिए चालीस, भाई हमें वैल्यू सौ परसेंट की चाहिए होती है, यहाँ तीस ही है, तीस में किसी नंबर से मल्टीप्लाई करोगे तो कभी भी सौ परसेंट नहीं होगा। तो इसमें क्या करेंगे हम, इसको वन बनाएंगे पहले, तीस से डिवाइड कर लो दोनों साइड में, ठीक। तो इस तीस से ये तीस कैंसिल, तो यहाँ एक परसेंट हो गया और यहाँ चार बटे तीन हो गया, ठीक, ये चार बटे तीन हो गया। अब हमें क्या चाहिए, सौ परसेंट चाहिए होता है हमको, सौ परसेंट दोनों तरफ मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई कर दो सौ से ही, परसेंटेज पहले से ही सौ से मल्टीप्लाई करना है आपको, ठीक है। ए ये अब कितना बचा ये चालीस, तो ऊपर कितना हो गया चार सौ बटे तीन हो गया, सिंपल, आ गया आंसर इसका। एंड नेक्स्ट सवाल देखिए, किसी संख्या में, किसी संख्या में संख्या का बीस प्रतिशत अगर जोड़ देते हैं तो संख्या दो सौ चालीस हो जाती है, तो संख्या ज्ञात करें। If twenty percent of a number is added to itself then result become two two forty, find the number. कोई संख्या है यहाँ, इसको बेसिक से देखते हैं पहले, आइए देखिए, कोई संख्या है, संख्या मान लीजिए, हमने संख्या ही रहने दीजिए, एक्स मान लीजिए। किसी संख्या में संख्या का, किसी संख्या में उस संख्या का बीस प्रतिशत, उस संख्या का बीस प्रतिशत का मतलब होता है संख्या इंटू बीस परसेंट, कितना है, दो सौ चालीस है। किसी संख्या में उस संख्या का बीस प्रतिशत अगर जोड़ दे रहे हो, ये रहा जोड़ दिया, संख्या में संख्या का बीस प्रतिशत ऐड कर दे रहे हो तो दो सौ चालीस हो जा रहा है। ये हमने उस लाइन को कोट कर लिया, ठीक। अब हम क्या करेंगे, बेसिक है आपका, बीस परसेंट का मतलब आप जानते हैं एक बटे पाँच है, डायरेक्टली रख दीजिए या स्टेप मैंने करके दिखाया आपको, ये आ गया आपके पास। यहाँ एक्स वाली साइड है, एक साथ सॉल्व कर लीजिए इनको, एलसीएम ले लीजिए, पाँच आएगा तो ये हो गया पाँच एक्स और ये हो गया एक एक्स, तो छः x divide by five is equal to two forty. तो छः एक्स अब इधर जाएगा, ये कितना मल्टीप्लाई में हो जाएगा दो सौ चालीस के, तो पाँच ज़ीरो ज़ीरो पाँच चौके बीस, दो पाँच दूनी दस और दो बारह, बारह सौ आया। और ये छः यहाँ मल्टीप्लाई में है, इधर जाएगा तो ये डिवाइड में पहुँचेगा, तो ये कितना होगा छः दूनी बारह, तो टू हंड्रेड आया एक्स की वैल्यू, वो संख्या दो सौ चालीस थी। ऐसा नहीं करना है अब, अब इसका शॉर्टकट देख लीजिए। शॉर्टकट में हमने बताया अभी नंबर को आप हंड्रेड परसेंट मानेंगे किसी भी नंबर को, बोला है किसी, किसी नंबर में, किसी संख्या में उस संख्या का बीस परसेंट, भाई सौ है, सौ का बीस परसेंट कितना होता है, सौ का बीस परसेंट बीस से मल्टीप्लाई करके कितना हो गया, ये देखिए दो जीरो जीरो, तो ये ट्वेंटी आ गया। तो किसी संख्या में यानी संख्या का बीस परसेंट, संख्या का बीस परसेंट कितना हुआ, बीस ही हो गया यहाँ, इसको ऐड कर दो तो कितना आया दो सौ चालीस। तो संख्या में संख्या का बीस परसेंट, क्योंकि दोनों प्रतिशत वैल्यू सीधे ऐड हो जाएंगी, दो सौ चालीस है तो ये कितना हो गया एक सौ बीस, डायरेक्टली एक सौ बीस हो गया। और एक सौ बीस से ये कैंसिल आउट हो जाएगा दो बार, एक परसेंट बराबर कितना हुआ दो, इसमें मल्टीप्लाई कर लीजिए किससे, हंड्रेड से, दोनों साइड, तो दो सौ आ जाएगा आंसर। सिंपल, समझ नहीं आया हो तो बताइएगा, ठीक है, कमेंट में नीचे लिख दीजिएगा। समझ आया हो तो भी, मैथमेटिक्स समझ में नहीं आ रहा हो यहाँ इस टॉपिक से तो भी, क्योंकि ये बैकग्राउंड है, ये, ये आपकी जो है एक तरीके से बैकबोन बनने वाला है ये चैप्टर आगे मैथमेटिक्स सीखने के लिए, बहुत आसान हो जाएगा, ठीक है। तो ज़रूर बताइएगा इस पहले लेक्चर में कि लेक्चर आपको समझ आ रहा है कि नहीं, नहीं आया तो कहाँ समझ नहीं आया, ताकि आपको सुधार करके दूसरा कोई तरीका फॉलो किया जाएगा। तो यहाँ बीस परसेंट जैसे क्वेश्चन में दिया हुआ, बीस परसेंट बढ़ाई है संख्या, आप यहाँ से भी कर सकते हैं। तीसरा मेथड देखिए इसका क्या होगा, बीस परसेंट यहाँ लिखा हुआ है, अगर इंक्रीज़ बोला है तो आप उसको क्या करेंगे, पहले एक बटे पाँच यानी फ्रैक्शन, इसको फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर लेंगे। इसका मतलब ये होता है अगर बीस परसेंट वृद्धि हुई है तो हर पाँच में हमने एक बार बढ़ाया है, फिर अगले पाँच में हमने एक बढ़ाया होगा, अगले पाँच में एक बढ़ाया होगा, तभी जाकर वो बीस परसेंट बना है।
तो पाँच हमारी ओरिजिनल वैल्यू थी और हम हर पाँच पे एक वैल्यू बढ़ाते जा रहे हैं, इसका मतलब ये होता है। तो हमें ओरिजिनल वैल्यू निकालनी है, पाँच का मान निकालना है कितना होता है। अभी जब हम इसमें पाँच में एक बढ़ा रहे हैं तो नई वैल्यू कितनी हो जा रही है, छः हो जा रही है, ठीक है, छः हो जा रही है। और क्वेश्चन के हिसाब से क्या दिया है वो बीस परसेंट बढ़ाने पर वो दो सौ चालीस हो जा रही है, जब हम एक बढ़ा रहे हैं पाँच पर तो छः हो जा रही है। तो दोनों बातें ये बराबर रख दी हमने क्योंकि बराबर हो रही हैं। इस छः को इधर ले आओ, ये छः से डिवाइड कर दो दोनों साइड, इधर वन हो जाएगा, इधर ये छः से डिवाइड हो जाएगा टू फोर्टी, तो छः चौके चौबीस यानी चालीस आया एक की वैल्यू। अब हम क्या करेंगे, दोनों साइड हमें पाँच की वैल्यू चाहिए, पाँच ओरिजिनल वैल्यू है तो कितना हो गया पाँच दूनी दस, तो ये हो गया पाँच की वैल्यू दो सौ। तो संख्या कौन सी थी, दो सौ। ऐसे कर सकते हैं। अगला सवाल देखें, किसी संख्या में तीस परसेंट जोड़ने, किसी संख्या में संख्या का तीस परसेंट जोड़ने पर छब्बीस उनतीस हो जाती है, संख्या ज्ञात करें। Let the number hundred percent मान लीजिए, भाई तीस परसेंट जोड़ोगे तो डायरेक्टली उस संख्या में सौ सौ है तो डायरेक्टली कितना हो जाएगा, एक सौ तीस हो जाएगा। एक सौ तीस बराबर किसके हो जाएगा, एक सौ तीस बराबर हो जाएगा छब्बीस उनतीस के। इस, इसको इधर ले आइए, ठीक है, इधर जब आप लाएंगे तो तेरह से इसको काटिए, तेरह दूनी छब्बीस, तेरह तिया उनतालीस, ये हो गया दो सौ तीस, ठीक है, तेईस बार जाएगा, तेईस बटे दस, और इधर क्या है, सॉरी यहाँ ज़ीरो भी रहेगा बीच में क्योंकि दो हमने एक साथ लिए हैं, है ना, दो सौ तीन रहेगा ऊपर। तो इसको हंड्रेड, अब इसे हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दीजिए दोनों साइड में, बस सिंपल आंसर आ जाएगा, नीचे वाला ज़ीरो कट जाएगा उससे। शॉर्टकट देखेंगे उसका, फिर दूसरा वाला मेथड शॉर्टकट में ही तीस, तीस परसेंट को हम क्या लिख सकते हैं, तीस बटे दस भी तो लिख सकते हैं। इस, इस परसेंटेज के निशान को हटा दीजिए यहाँ पर, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो, तीन बटे दस बचा, तो तीन दस क्या है, ओरिजिनल वैल्यू है इसकी। हर दस में हम तीन बढ़ाते जाएंगे, इसका मतलब ये होता है हर दस में आपको तीन इंक्रीज़ करना है और फिर हर सौ में जाकर आपको तीस इंक्रीज़ होगा, ठीक है। इसको हम शॉर्ट में ऐसे बोल दे रहे हैं। तो हम तीन बढ़ाएंगे तो कितना हो जाएगा, ये तेरह हो जाएगा। और जब हम फ्रैक्शन में उधर पहले ही हमें दे रखा दे रखा है कितना है, छब्बीस उनतीस, दोनों बातें बराबर कर दी, वही सेम पैटर्न पे फिर से आ जाएंगे हम, वही आंसर आ जाएगा। किसी संख्या में, किसी संख्या में संख्या का सोलह सही दो बटे तीन परसेंट है ये, यहाँ परसेंट ऐड कर लेंगे, परसेंट जोड़ने पर संख्या बयालीस उनचास हो जाती है, तो संख्या ज्ञात कीजिए। सोलह सही दो बटे तीन परसेंट को हम जानते हैं, इसको कन्वर्ट करोगे तो एक बटे छः आता है। इसको कन्वर्ट करेंगे कैसे, सोलह तीन अड़तालीस दूनी अड़तालीस, सॉरी सोलह तीन अड़तालीस प्लस दो पचास, पचास बटे तीन हो गया। और इस परसेंटेज के निशान को आप ऐसे लिख सकते हैं, एक बटे सौ, पचास दूनी सौ, नीचे क्या बचा तीन गुणा और दो बचा, एक बटे छः आ गया। सिंपल ऐसे कर सकते हो। तो एक बटे छः, ये पहले ही आपको बोला था, याद रख लीजिएगा इसको, आराम से याद भी हो जाएगा, ये कुछ भी नहीं है इसमें। तो ये छः ओरिजिनल वैल्यू, हर छः पे हम क्या कर रहे हैं, एक ऐड करते जा रहे हैं। हर छः पे जब एक ऐड करेंगे तो सात हो जाएगा, और ये सात किसके बराबर दिया है, बयालीस उनचास के। इसको काट लीजिए, सात से डिवाइड कर लीजिए दोनों साइड में, यहाँ एक हो जाएगा कट के, और ये सात दूनी सॉरी सात छः बयालीस और सात सत्ते उनचास, ठीक है। तो ये क्या हुआ, सात छः बयालीस, सात सत्ते सात सत्ते उनचास, तो यहाँ पर क्या आएगा देखिए, ये जब हम इसको डिवाइड करेंगे ना बयालीस ज़ीरो को, इसको मतलब आएगा छः सौ सात आएगा। यहाँ ज़ीरो ऐड कर लीजिएगा बीच में, ठीक है, ज़ीरो। देखो कैसे आएगा, बयालीस उनचास, डिवाइड करना बता रहा हूँ देखो फिर भी, बट ये बताने की जगह नहीं थी यहाँ। सात छिंग, देखो सात छिंग है बयालीस, एक बार में नहीं जा रहा तो हमने एक अगला अंक उतार लिया। जब एक बार नहीं जाता है हमसे तो दूसरा भी डिजिट हम उतार लेते हैं कभी कभी। जब दो दो डिजिट एक साथ हम लिखते हैं तो हमें ज़ीरो लगाना पड़ता है एक, ठीक है। सात सत्ते उनचास, ये आपने बचपन में सीखा होगा इस तरह का। तो रिमाइंडर ज़ीरो बचा तो ये हो गया छः सौ सात। छः सौ सात की अब छः से जब आप मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ ज़ीरो में से यहाँ ऐड कर लीजिए, छः सत्ते बयालीस और छः छः छत्तीस, ये आंसर आ गया। छः की वैल्यू ही निकालनी थी हमें। अगला देखें, किसी संख्या में अस्सी जोड़ने पर उस संख्या खुद का एक सौ बीस परसेंट हो जाती है तो संख्या याद करें। अब हमने रिवर्स कर दिया है, ठीक है। If if eighty is added to a number then number becomes one twenty itself, then number, ठीक है। वही क्वेश्चन है, बेसिक से देखो इसको, किसी संख्या में हम अगर अस्सी जोड़ दें तो वो संख्या खुद की एक सौ बीस परसेंट हो जा रही है, ये बोला है। किसी में अस्सी जोड़ दें तो वो खुद की एक सौ बीस परसेंट है या हो जा रही है, इसका मतलब होता है वो बराबर हो गई है उसके। यही किया है हमने, एक्स को हमने ऐसे ही लिख लिया है यहाँ, एक्स वाले टर्म एक साइड ले आए, ये वाला एक्स वाला टर्म एक साइड इधर ले आओ, तो इसको एक्स माइनस ये यहाँ प्लस का है तो इधर आके माइनस का हो जाएगा, और ये अस्सी यहाँ प्लस का है तो इधर जाके माइनस का हो जाएगा। हमने क्या किया, एलसीएम ले लो, नीचे सौ एलसीएम आएगा, इस सौ की मल्टीप्लाई सौ में हो जाएगी, सौ एक्स माइनस के एक सौ बीस एक्स। तो इधर क्या हुआ, माइनस अस्सी वैसे ही रहेगा, और यहाँ माइनस एक सौ बीस में से सौ जाएंगे तो माइनस के बीस एक्स बचेंगे, और इधर माइनस का अस्सी, इस माइनस से माइनस कैंसिल, इस एक से ये ज़ीरो, एक ज़ीरो कैंसिल, और दो पंजे दस, और यहाँ क्या हुआ, दो एक्स बराबर कितना हो गया, दो एक्स बराबर हो गया एट हंड्रेड, तो ये आंसर आएगा फोर हंड्रेड इसका, ठीक, कट जाएगा आसानी से। अब शॉर्टकट करेंगे, देखो किसी संख्या में अस्सी जोड़ने पर खुद खुद की एक सौ बीस परसेंट हो जाती है, तो इसको हम ऐसे भी कर सकते हैं, एक सौ बीस परसेंट को जैसे हमने पहले लिखा था तो इसको आप एक शॉर्टकट नंबर वन में इसको ऐसे लिखेंगे छः बटे पाँच, इसको एक सौ बीस को डिवाइड कर लीजिए आप हंड्रेड से, ये चेंज हो जाएगा दो छक्के बारह, दो पंजे दस, छः बटे पाँच तो ऐसे आ गया, सिंपल आए, ठीक। तो सारे मेथड जो शुरुआत से हमने स्टार्टिंग की थी वो सब इस्तेमाल हो रहे हैं। तो हमने यहाँ पाँच क्या एक सौ बीस परसेंट है, अस्सी है तो बढ़ाया है, बढ़ाने का मतलब इंक्रीज़ करना। पाँच में अगर छः जोड़ेंगे, या आप ऐसे करिए पाँच में कितना जोड़ा गया होगा कि ये छः बना होगा, वो इसमें एक ऐड किया गया है, ठीक है, इसमें एक ऐड हुआ है, एक का मतलब यहाँ पर एटी है। अभी क्वेश्चन को हमने रिवर्स किया है तो यहाँ समझिए, यहाँ छः में पाँच को ऐड नहीं करेंगे, किसी संख्या में अस्सी जोड़ने पर खुद की वो एक सौ बीस परसेंट हो रही है, ठीक, यानी बीस परसेंट वो इंक्रीमेंट हुआ है उसमें, बीस परसेंट बढ़ा होगा तो यानी पहले वो एक सौ सौ रही होगी तभी तो एक सौ बीस बनी होगी, तो यानी इसमें बीस परसेंट बढ़ाया होगा, यानी उस नंबर में कुछ कितना नंबर बढ़ा था वो आपको चेक करना है। अब इस बार इसका डिफरेंस देखना है कितना है, एक है तो एक को अस्सी के बराबर लिख लिया और यहाँ डिवाइड फाइव कर देंगे, दोनों साइड हो जाएगा। अब इसको दूसरे मेथड से ऐसे कर सकते हैं, let the number hundred percent मान लिया, हंड्रेड परसेंट के बाद में बोला गया है वो नंबर में एक सौ बीस परसेंट हो जा रहा है वो नंबर, तो यानी बीस परसेंट की बढ़ोतरी हुई होगी उस नंबर में ज़रूर, तभी एक सौ बीस परसेंट हुआ है।
वो बढ़ोतरी किसके बराबर है? अस्सी के बराबर है। चाहे तीन तरीके में से जो आपको पसंद आता है वो रख लीजिए आप। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी संख्या में सोलह जोड़ने पर वो खुद एक, खुद का जो है एक सौ सोलह सही दो बटे तीन हो जाती है। तो हम इसको एक सौ सोलह सही दो बटे तीन को हम कैसे लिख सकते हैं? भाई सौ को सौ परसेंट को अलग कर लिया और सोलह पर सोलह सही दो परसेंट को अलग लिया, इसको जोड़ोगे तो ये यही बनेगा। ठीक, अब अभी बताया था हमने सौ को हम क्या लिख सकते हैं, सौ परसेंट को हम लिखते हैं एक, या सोलह सही दो बटे तीन को लिखते हैं छः, इनको दोनों को जब ऐड करोगे तो ये हो जाएगा सात बटे छः। तो अभी बोला है हमने इनका डिफरेंस लेंगे, कितना होगा डिफरेंस? एक, तो एक किसके बराबर है डिफरेंस? सोलह के बराबर है। किसी संख्या में जब हमने सोलह जोड़ा तो वो इतने इतना हो गई, एक सौ सोलह से दो बटे तीन परसेंट हो गई, तो ये आंसर हो जाएगा। तो सिक्स की वैल्यू हमें निकालनी थी, ये आ गया नाइन्टी सिक्स। अब एक और क्वेश्चन है, एक एक पैटर्न और है इसका, स्कोर समझिए। छः रुपये का कितना प्रतिशत एक सौ बीस पैसा होगा, यानी ऐसे ही हो सकता है एक सौ बीस पैसा छः रुपये का कितना प्रतिशत होगा। How much percent of six rupees is one twenty, ये आपको बताना है। तो देखिए इसमें कैसे करते हैं, हम जानते हैं कि एक रुपये में होते हैं सौ पैसे, एक रुपये में जब सौ पैसे होंगे तो ऐसे ही आप छः रुपये को जब देखोगे तो छः रुपये में आपके पास छः सौ पैसे हो गए होंगे। तो एक पैसे बराबर सौ रुपये हैं, ये कैसे आया छः सौ? दोनों तरफ छः से मल्टीप्लाई कर दीजिए, जितने भी रुपये को पैसे बदलना है उसको उतने दोनों तरफ से मल्टीप्लाई करें, छः कम छः हो गया और ये छः की मल्टीप्लाई सौ से करी तो छः सौ हो गया। तो हमें हमें क्या बोला है, जब कभी भी ऐसा निकालना हो कि 120 पैसा छः रुपये का कितने प्रतिशत, जिसके साथ का लगा होगा या जिसके साथ ऑफ लगा होगा, जिसके साथ का लगा होगा, जिसके साथ ऑफ लगा होगा उसको डिनोमिनेटर में रखेंगे, यानी नीचे रखेंगे। छः रुपये या छः सौ पैसे को नीचे रखेंगे और जिसको पूछा है उसको ऊपर रखेंगे। ठीक है, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे, इससे ये डिवाइड हो गया छः दूनी बारह, तो कितना होगा बीस परसेंट, ये आ गया। ठीक है, ये ऑफ वाला जिसके साथ ऑफ लगा होगा क्वेश्चन में आपको दिख जाएगा, हिंदी में का लगा होगा और इंग्लिश में ऑफ लगा होगा ये वाला। ठीक है, जिस रुपए के साथ में, जिस नंबर के साथ में लगा होगा उसको नीचे रखना है, इसका ख्याल रहे। बेसिक से देखिए छः सौ रुपये, छः रुपये का कितना प्रतिशत एक सौ बीस है, छः सौ का लिख लिया यहाँ, का की जगह गुणा का निशान, और ये कितना की जगह एक्स मान लिया, परसेंटेज ये परसेंट है, है की जगह ये बराबर हो गया, और ये एक सौ बीस पैसा। ठीक, तो वो शॉर्टकट कैसे आया यहाँ से पता लगेगा आपको। छः परसेंट को ऐसे रखिए, छः रुपये को इधर ले आइए, एक सौ बीस जब यहाँ मल्टीप्लाई में है तो ये डिवाइड में पहुँचेगा। अब छः रुपये में भाई या तो पैसा है या रुपया है, तो दोनों को सेम यूनिट करना ज़रूरी होगा आपका, चाहे इसको रुपये में बदलिए या इसको पैसे में बदलिए, दोनों को एक जैसा बनाइए। एक सौ बीस पैसा है तो छः रुपये में कितने पैसे होते हैं, छः सौ पैसे। अब इसको काट लीजिए। ठीक है, जब आप काट पीट करेंगे और लास्ट में क्या करेंगे, एक बटे पाँच, ठीक है, तो हंड्रेड से आप मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, यहाँ कितना आया बीस परसेंट। सिंपल, एक बारह किलोमीटर में बारह किलोमीटर का कितना परसेंट छः सौ मीटर होगा। How much percent of twelve kilometre, twelve kilometre is six, six hundred metre. मैंने, मैंने बताया आपको कि क्या करेंगे, जिसका साथ का लगा होगा उसको नीचे रखेंगे बारह को नीचे रखेंगे और छः सौ को ऊपर रखेंगे। बारह किलोमीटर है, आप जानते हैं एक किलोमीटर में हज़ार मीटर होते हैं और बारह किलोमीटर में कितने हो जाएंगे, बारह हज़ार मीटर। तो डिवाइड कर दीजिएगा, छः सौ को डिवाइड करेंगे बारह हज़ार से, सिंप्लीफाई कर लेंगे, इसको आ जाएगा। ऐसे ही लास्ट देखते हैं, चार किलोग्राम का कितना परसेंट, छः सौ ग्राम है। जानते हैं एक किलोग्राम में एक हज़ार ग्राम होते हैं, तो चार के जी बराबर चार हज़ार ग्राम के होगा, तो छः सौ को डिवाइड कर देंगे हम किससे, चार हज़ार से, आंसर आपके सामने है। तो ये हुआ आपका मैथमेटिक्स का पहला टॉपिक कि कुछ टाइप के क्वेश्चंस, और नेक्स्ट में करेंगे परसेंटेज के ही टाइप, अलग-अलग टाइप के क्वेश्चंस, ताकि आपका बेस बनेगा अच्छे से। तो ठीक है, यही क्वेश्चन अब यही जो मेथड आपने सीखा है यही काम आएगा परसेंटेज में। Thank you so much. इससे ज़्यादा मैं परसेंटेज में कुछ नहीं करना है, सिर्फ आपको क्वेश्चन समझा देने हैं, अब क्वेश्चन कैसे सॉल्व करना है, मैथमेटिक्स आएगा डेफिनेटली आपको। Thank you so much.